बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो स्लीव की कंधे की कटिंग के हवाले से है। आपको मालूम है कि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ मेल फीमेल का साइज़ नहीं लेते। और मुझसे एक टेलर ने ये टिप शेयर की थी, सोचा आज आपके साथ अपना मेथड शेयर करती हूँ। मैंने ये ये जो मार्क कर रही हूँ, यानी कि अगर आपके प्रिंटेड हैं और जिनके उल्टी सीधी साइड का फ़र्क है तो आप इस तरह अपने बाजू आपने फ़ोल्ड करके रखने हैं कि उसकी दोनों जो उल्टी साइड है वो इकट्ठी अंदर की तरफ और जो सीधी बाहर की तरफ आ जाए। सबसे पहले मैं मार्क करूँगी साढ़े तीन इंच पर, थ्री पॉइंट फाइव इंच पे मैं मार्क करूँगी। ये मैं साइज़ रखती हूँ अठारह से तकरीबन ट्वेंटी थ्री तक बस साइज़ का मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच पे रखती हूँ। अब जो बात सबसे ज़्यादा नोटिस वाली है कि आपने जब यहाँ पे आपने कंधे बाजू की जब कंधे की कटिंग लेनी है तो आप जो चेस्ट साइज़ होगा उसमें से आपने 1.5 आपने माइनस कर देना है। आपने शर्ट पे जो मार्क किया है चेस्ट साइज़ उसमें से आपने डेढ़ इंच आपने माइनस कर देना है और जहां आपका सेंटर आ रहा है स्लीव का वहां से आपने इंची टेप को रखते हुए जहां आपने 3.5 का आपने मार्क किया था वहां जहां आपका जाके इजीली वो फिक्स होता है वहां आपने एक मार्क कर देना, जैसे कि मैंने किया है, आप भी स्क्रीन पर देख रहे हैं। फिर उसके बाद उसी शेप में आपने दोबारा इंची टेप को रखना है और इसका आपने मिड का निशान लगाना है। थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा रही हूँ कि मैंने बस साइज से 1.5 माइनस करके मैंने मार्क किया है। अब उसी का मैं सेंटर मार्क कर रही हूँ स्लीव का, यानी कि जो हमने मार्क किया है कंधे का उसका सेंटर मैंने लिया है। और उसका सेंटर लेने के बाद यहाँ से आपने आहिस्ता से सेंटर तक लाते हुए फिर आपने डाउन जाना है। ये आपको एक शेप समझाने के लिए मैंने इसके सेंटर की मैंने मार्किंग की है। ये आपने बहुत सा देखा भी होगा, सुना भी होगा कि आर्म होल का आप मेजर करें, फिर आप उसकी पैमाइश लें, लेके तो आप निशान उसको मार्किंग करें। लेकिन हम जिस सोसाइटी में रहते हैं हम मोस्टली औरतें औरतें भी एक दूसरे का साइज़ नहीं लेती और मर्द का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, बहुत कम है। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पे मेल फीमेल का साइज़ नहीं लेते।
क्योंकि हमारे कुछ हया की वजह से ज़ाहिर बात है एक ऐसा हमारा है और अल्लाह ताला ऐसे ही रखे। तो ये टेलर ने मेरे साथ मेल नहीं, टेलर ने मेरे साथ ये शेयर की थी जो आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और मैंने इसी ट्राउज़र वाले स्केल को अपना रखा है, जो मैंने सिलाई का जितना मैंने रखना था फिटिंग का वो मैंने रख के सिलाई का जो मार्जिन रखने के बाद मैंने सिलाई का भी मार्जिन रखने के बाद मैंने स्केल को बिल्कुल उसी शेप में रखा है और मैंने मार्क कर दिया है। यहाँ एक और टिप मैं आपको दूंगी कि अगर आपके बेल बाजू बनाने हों, इसी एक वीडियो में मैं एक और आपको बेल की भी एक टिप दूंगी। अगर आपने बेल बनाने हो तो आपने सबसे पहले स्लीव का सेंटर का उसके उस सेंटर में आपने 1.5 यानी डेढ़ इंच आपने ऐड कर देना है, तो ये आपकी कोहनी वाला जो हिस्सा है वो आपके पास आ जाएगा। और कोहनी से आपने इसी तरह आपने ए लाइन शेप में आपने अपने स्केल को रख के तो आपने मार्क कर देना है, ये आपके बेल आ जाएंगे। यहाँ से आपने फिटिंग में रखना है, वो आप फिटिंग का मार्क करें और उसको बेल शेप दे दें। ए लाइन शेप देंगे तो वो बेल आ जाएगा। और यहाँ से आपने जहाँ से आपने अपनी स्लीव को बंद करने है वहाँ से थोड़ा सा आपने इसके कोने को ऊपर की तरफ आप मार्क कीजिएगा ताकि इसके जो कोने हैं वो ड्रॉप शेप में ना आए। अब ये जो मेन है हमारा जो मेन वीडियो का जो मकसद था कि आपने यहाँ से अगर तो आप स्मार्ट हैं तो आपने जो पहली शेप थी वो आपने मार्क करनी है। अगर आपने हेल्दी हैं और आप 40 प्लस हैं तो आपने इस शेप में आपने स्केल को रख के आपने ये मार्क करना है, क्योंकि 40 प्लस में जो फीमेल होती हैं उनका जो अंडर आर्म के पास से जो बाजू का जो स्किन होता है वो थोड़ा सा ढलक जाता है और जिसकी वजह से उनकी थोड़ी सी जो हमारी साइड की जो शेप होती है वो हमें थोड़ी और तरह देनी होती है। बाजू की कटिंग कर रही हूँ और यहाँ से मैं स्ट्रेट नहीं रखूँगी, थोड़ा सा दो पॉइंट मैं इसको डाउन करते हुए कटिंग की शेप दूंगी ताकि जब मैं शर्ट के साथ इसको जोड़ूंगी तो वो अंडर आर्म वाली जगह पे कपड़े की मोटाई इतनी नहीं होती। और मैं कटिंग की शेप दूंगी, अगर बेल है तो उसमें आप सिलाई का मार्जिन रखें, फिर आप उसकी शेप दे दें। मैं चूँकि सिंपल स्लीव की ही आज आपके साथ शेयर करना चाह रही थी, चूँकि एक वीडियो थी, मैंने कहा चलो गुजरते गुजरते आपको दूसरे स्लीव की भी एक टिप दे दूँ, तो मैं उसको रिमूव कर दूँगी जो बेल एरिया है। आपको अपने कस्टमर का आर्म होल का साइज़ या कुछ भी ऐसा लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने ये टेलर की टिप जब से मैंने इसको ट्राई किया अल्हम्दुलिल्लाह आपकी शर्ट पे आर्म होल की कटिंग की शेप में कोई फॉल्ट हो तो कुछ हो सकता है, अदरवाइज़ आपकी जो स्लीव का कंधे का है वो बहुत अच्छा शेप आता है। आप ये देख रहे हैं कि नीचे जो दूसरा बाजू मेरा half है वो इस वजह से चूँकि मेरे पास जो एक्स्ट्रा कपड़ा था वो आपके साथ एक वीडियो बनाने के लिए मैंने आपके साथ चूँकि दो स्लीव की चाहिए थी, half चूँकि दूसरा बन रहा था इसलिए मैंने उसको फोल्ड करके अंदर वाली साइड पे रखा है।
और यहाँ से हम फ्रंट कटिंग करेंगे। सबसे पहले आप सेंटर आपने मार्क करना है। सेंटर मार्क आप हमेशा कैंची के साथ यानी कट के साथ आप मार्क करें और फिर उसके बाद आपने उसको जहाँ पे हमारा साइड की जाके कट लगा है वहाँ तक आपने उसको लेके जाना है शेप को। आपने देखा होगा कि सेंटर हमारा जो स्लीव का आता है वहाँ से ज़्यादातर लोग दो इंच का छोड़ के फिर आप फ्रंट कटिंग डालते हैं। एक बार आप ये ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है आपको इस इससे काफ़ी आप शेप, अच्छी शेप आएगी। और दूसरा ये कि बिल्कुल एक अल अल अलिफ के ऊपर जो मद आ डालते हैं ये बिल्कुल वही शेप है। आपने सेंटर तक आपने इसकी बारीक से ये गौर से देखिए शेप जाते हुए आपके बिल्कुल यहाँ पे जहाँ पे आपका स्लीव बंद होगा वहाँ तक जाएगी। यहाँ मैंने ब्लू चौक से थोड़ा सा वाज़ेह किया है क्योंकि मैंने एडिट करते हुए देखा था तो वो येलो जो था वो इतना वाज़ेह नहीं हो रहा था वीडियो में। अब इसको हमने कितना डीप रखना है अब मैं आपके साथ ये बताती हूँ। और मैं ज़रा इसको पहले चूँकि ब्राउन पे बहुत वाज़ेह हो रहा है जो मेरा मेन बिछा हुआ फैब्रिक है, तो मैं एक इसकी आउटलाइन लगा के फिर अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये इसको कितना डीप हमने रखना है, क्योंकि नीचे भी पर्पल है तय बाजू की, तो इसलिए आपको इतना पता नहीं चल रहा। अब मैं इसको आपको दिखाती हूँ ओपन करके कि इसकी सिंगल तय करके दिखाती हूँ कि ये देखें, ये है मेरे स्लीव का सेंटर मार्क। और अब ये देखें ये इतनी डीप कटिंग है। अब ये कितनी डीप कटिंग है, ये बनती है half inch एक पॉइंट। और ये बिल्कुल सेंटर तक आप देखें, अगर मैं आपसे कह रही हूँ कि मैंने इसको सेंटर तक उसको मूव किया है कटिंग को, मैंने दो इंच बिल्कुल स्ट्रेट नहीं रखा। और ये half inch एक पॉइंट half inch दो पॉइंट भी होता है, तो ये भी आपने गौर करना है कि आपने अपनी शर्ट का जो आर्म होल कटिंग किया है उसको भी आपने ज़रूर नोटिस करना। वो ना हो कि आप यहाँ से ज़्यादा half inch एक पॉइंट से अगर ज़्यादा डीप कटिंग करेंगे और आपने शर्ट पे भी की होगी तो वो अजीब सा कचाव आएगा। इस बात का भी आपने बहुत ध्यान रखना है। Half inch एक पॉइंट इनफ है। और आपने ये शेप सेंट कहाँ से देनी है, आपने यहाँ से सेंटर और वहाँ से फिटिंग का आपने साइज़ लेके आपने इसका सेंटर मार्क कर लेना है। जैसे हमने शुरू में अपनी स्लीव का सेंटर मार्क किया था बिल्कुल वैसे ही अब हम इसका सेंटर मार्क करेंगे। और जो सेंटर मार्क करेंगे वहाँ आपने एक कट ज़रूर लगाना है। वो कट इसका आपको ये फ़ायदा होगा कि आपने जब भी स्लीव को शर्ट के साथ अटैच करेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली आप आप जस्ट कट को देखेंगे, आपको पूरे स्लीव को राउंड में घुमाना नहीं पड़ता चेक करने के लिए कि इसकी फ्रंट कटिंग किस तरफ है। आप जस्ट कट को देखेंगे आपको पता चल जाएगा कि आपने ये शेप फ्रंट की तरफ लेके आनी है।
और ये देखिए मेरी half inch एक पॉइंट बनती है और आपने ये इतनी डीप कटिंग देनी है। उम्मीद आज की वीडियो जो है वो आपके काम आएगी। आपने बस अपने जहाँ जहाँ मार्किंग की है वहाँ वहाँ आप कट ज़रूर लगाइएगा। समटाइम्स चौक की मार्किंग जो होती है वो आपके बाजू के अंदर वाली साइड पे चली जाती है। कट का ये फ़ायदा होता है, आप जिस मर्ज़ी शेप में पकड़ें वो आपको अपना रुख बता देता है। ठीक है, उम्मीद है आज की वीडियो आपके काफ़ी काम आएगी। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।